नमस्कार, मैं हूं डॉक्टर चक्षु। अगर आप Evion 400 ले रहे हैं या लेना चाहते हैं तो ये वीडियो प्लीज़ पूरा देखिए, क्योंकि यहाँ straight forward to the point स्पष्ट तरह से आपको समझाएंगे कि इसके फ़ायदे क्या हैं, स्किन और आपके बालों के लिए ये क्यों ज़रूरी है, कैसे इसे लेना चाहिए और किस तरह से खाने पर ये आपको बेहतरीन रिजल्ट्स दे सकता है। सारी बातें रिसर्च बेस्ड हैं, कोई फालतू बकवास नहीं है, कोई जादू की झप्पी नहीं है। इसलिए आपसे रिक्वेस्ट करेंगे प्लीज़ पूरा देखिए, बातों को समझने की कोशिश कीजिए। तो सबसे पहले इस वीडियो में बात कर लेते हैं कि विटामिन ई क्या है। देखिए, विटामिन, विटामिन ई बेसिकली एक फैट सोल्यूबल विटामिन है। जैसे बाकी विटामिन हैं हमारी बॉडी के लिए जो ज़रूरी हैं, vitamin A, vitamin C, vitamin D, vitamin B complex, vitamin K. Similarly vitamin E भी हमारे शरीर के लिए बहुत ज़रूरी है, क्योंकि ये एक एंटीऑक्सीडेंट विटामिन है। ये हमारे शरीर में होने वाले cell death, early cell damage, यानी अगर हमारी कोशिकाएं बहुत जल्दी टूट रही हैं, जल्दी डिस्ट्रॉय हो जा रही हैं और उसकी वजह से एजिंग प्रोसेस बहुत तेज़ी से बढ़ता है शरीर में, तो यहाँ पर विटामिन ई का बहुत इंपॉर्टेंट रोल है। क्योंकि ये एक फैट सोल्यूबल विटामिन है तो ये आपको तेल से बनी चीज़ों में ज़्यादा मिलेगा, जैसे सूरजमुखी का तेल, जो हमारे मूंगफली का तेल, सोयाबीन का तेल, उसके अंदर ये मिलेगा। बादाम का तेल या बादाम उसके अंदर मिलेगा। आम के अंदर एक अच्छी मात्रा में मिलता है। एक एवोकाडो नाम का फ्रूट है जो कि फॉरेन कंट्रीज़ में मिलता है, तो इंडिया में मिलने लग गया है। तो एवोकाडो में इसका बड़ा अच्छा आ, जैसे कॉन्स्टिट्यूशन है एवोकाडो के अंदर। इसके अलावा भाई ये कई तरह की सब्जियों में भी मिलता है, जैसे पालक में मिलता है, बीन्स में मिलता है। लेकिन कुल मिला के सीधी बात यह है कि किसी भी खाने वाली चीज़ में विटामिन ई जो है उसकी मात्रा वो लिमिटेड होती है। पर डे की रिक्वायरमेंट हमारे शरीर के लिए है 15 मिलीग्राम, एक प्रेग्नेंट फीमेल के लिए है 19 मिलीग्राम। तो ये बात हो गई विटामिन ई के बारे में। अब बात कर लेते हैं Evion capsule की। देखिए, Evion capsule basically Merck company के द्वारा सिंथेटिकली मैन्युफैक्चर्ड किया गया विटामिन ई है। आप सिंथेटिकली मैन्युफैक्चर करेंगे तो जिसका नाम है वो है टोकोफेरॉल एसीटेट, और ये एक कैप्सूल के अंदर आपको मिलता है 400 मिलीग्राम। लगभग ये एक स्ट्रिप जिसमें 10 कैप्सूल हैं, ये 20 से 22 रुपए की आपको मार्केट में मिल जाती है। बहुत ही चीप सोर्स है, लेकिन कहीं ना कहीं विटामिन ई जो लोग रेगुलरली लेते हैं वो अक्सर इसे प्रेफर कर लेते हैं, और जब ज़्यादा इस्तेमाल कर लेते हैं रिजल्ट नहीं मिलते तो कहते हैं यार ये बेकार है, इसे क्या यूज़ करा जाए, क्योंकि इन्फॉर्मेशन आपके पास सही नहीं है। अब बात करते हैं कि भाई Evion 400 या टोकोफेरॉल एसीटेट या विटामिन ई हमारे स्किन के लिए क्यों ज़रूरी है और कैसे फ़ायदा करता है। देखिए, vitamin E basically cellular damage यानी सेल डेथ को कंट्रोल करता है। ऐसा नहीं कि तेज़ी से होने वाली सेल डेथ को रोक देगा, बल्कि जो सेल डेथ का टाइम पीरियड है, अगर वो समय से पहले सेल डेथ हो जा रही है, यानी कोशिकाएं समय से पहले मर जा रही हैं, तो वो जो प्रक्रिया है उसे कहीं ना कहीं रोकने की कोशिश करेगा, स्लो डाउन कर देगा।
अगर आपके शरीर के अंदर जो सेल है वो जल्दी ड्राई हो जा रहे हैं, डिकेड हो जा रहे हैं, यानी वो आपके स्किन के ऊपर चिपक जा रहे हैं, तो वहाँ पर भी जो विटामिन ई है उसे लेने से बड़े अच्छे रिजल्ट्स मिलते हैं। क्योंकि ये एक एंटीऑक्सीडेंट विटामिन है तो ये बेसिकली एजिंग प्रोसेस जो हमारी बॉडी के अंदर है उसे बहुत हद तक कंट्रोल करता है और बड़े अच्छे रिजल्ट्स हमारे स्किन में दिखाता है। देखिए, बहुत सारे वीडियोस में मैंने देखा कि कुछ डॉक्टर्स भी हैं जो ऐसी बातें कहने लग गए हैं कि भाई विटामिन ई लेने से आपकी स्किन पे ग्लो आ जाएगा, चमक आ जाएगी, आपकी स्किन फ्लॉलेस हो जाएगी और आपको विटामिन ई लेने से बड़े अच्छे रिजल्ट्स मिलेंगे। देखिए, ऐसा कुछ नहीं है। जो ये दो आप फोटोज़ अब देखेंगे, आपको इन दो फोटोज़ को देख के पता चल जाएगा कि भाई विटामिन ई जो रिसर्च प्रूवन है उसके बेनिफिट्स जो वीडियोज़ में बताया गया है उससे थोड़े से डिफरेंट हैं। तो हमें कहीं ना कहीं रिसर्च के ऊपर विश्वास करना चाहिए और रिसर्च कहती है कि अगर आपकी बॉडी में स्किन में स्ट्रेच मार्क्स ज़्यादा हो रहे हैं, अगर आपकी स्किन में रिंकल्स ज़्यादा आ रहे हैं, अगर आपकी स्किन में डिस्कलरेशन यानी कालापन ज़्यादा हो रहा है, धब्बे ज़्यादा हो रहे हैं, आपकी स्किन में कुछ ऐसी कंडीशंस हो रही हैं जिसमें इन्फेक्शंस बार-बार हो रहे हैं, यानी एक्ने या दाने बार-बार हो रहे हैं, अगर आपको स्किन कैंसर हो रहा है, तो इन सभी कंडीशंस में विटामिन ई का बड़ा अच्छा रोल है। मतलब आपकी स्किन की हेल्थ को मेंटेन करने का बहुत ज़रूरी फंडामेंटल रोल हमारा विटामिन ई प्ले करता है। तो जो मेरे पास फीमेल्स आते हैं ओपीडी के अंदर जिनको दाग धब्बे ज़्यादा हो रहे हैं, नहीं कालापन आंखों के आसपास, माथे के आसपास, यहाँ साइड्स में इस तरफ या नीचे की तरफ कहीं पे भी इस इन एरियाज़ के अंदर, और वो नेचुरल नहीं है, किसी ऐसा नहीं लगता कि शरीर में न्यूट्रिशन की वजह से हो रहा हो, बल्कि स्किन के ऊपर जो ऊपरी स्किन है उसी में कुछ ऐसा दिक्कत हो रही है जिसकी वजह से ये डिस्कलरेशन आ रहा है। विटामिन ई बहुत ज़रूरी है। प्रेगनेंसी के बाद जिन लोगों को स्ट्रेच मार्क्स हो जाते हैं या मोटापा बढ़ने की वजह से या जल्दी मोटापा कम होने की वजह से स्ट्रेच मार्क्स हो जाते हैं, तो वहाँ पर भी विटामिन ई खाने से और लगाने से दोनों तरह से इस्तेमाल करने से बड़ा अच्छा रोल प्ले करता है। इसी तरह से जिनको स्किन पे रिंकल्स हो रहे हैं, यानी स्किन पे झुर्रियाँ पड़ रही हैं, ब्लेमिशेस आ रहे हैं, तो अलग सा जो कालापन या जो अलग सा आपको भूरापन दिखाई दे रहा है या झुर स्किन बिल्कुल झुर्रा गई है, उम्र से पहले चेहरे पे बुढ़ापा दिखाई दे रहा है, वहाँ पर विटामिन ई का बड़ा इंपॉर्टेंट रोल है। खाने में, लगाने में, दोनों तरह से इस्तेमाल करने में रिजल्ट्स मिलते हैं। अगर आपके स्किन में बार-बार इन्फेक्शंस हो रहे हैं, जैसे हमारे यंगस्टर्स हैं, जो यंग फीमेल्स हैं या मेल्स हैं, बार-बार दाने निकलना, दा-, पस वाले दाने निकलना, मोटे-मोटे दाने निकलना और नोड्यूलर टाइप के एक्ने यानी गांठ टाइप के एक्ने बन जा रहे हैं, या जो धब्बे पड़ जाते हैं स्किन के ऊपर वो दाने बनने के बाद, तो ऐसे कुछ जनरल स्किन इन्फेक्शंस में या स्किन कंडीशंस में विटामिन ई बड़ा अच्छा इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है और स्किन की हेल्थ को मेंटेन करने का काम करता है। रिसर्च में पाया गया है स्किन कैंसर के पेशेंट्स में भी विटामिन ई के बड़े अच्छे रिजल्ट्स पाए गए हैं, जो कि बहुत एनकरेजिंग है। अब सवाल ये उठता है कि विटामिन ई अगर स्किन में इस्तेमाल करना है, स्किन कंडीशंस में इस्तेमाल करना है, तो कैसे करना चाहिए, सही तरीका क्या है? देखिए, विटामिन ई दो तरह से आप ले सकते हैं, खाने के लिए और लगाने के लिए। खाना ज़रूरी है क्योंकि कहीं ना कहीं न्यूट्रिशन ज़रूरी है, लेकिन उसके संग में आपको अपनी डाइट पे ध्यान रखना पड़ेगा। आपको पानी ज़्यादा पीना है, आपको फ्रूट ज़्यादा खाने हैं, सलाद ज़्यादा खानी है, जो कुक्ड फूड है या फिर जो आपका ऐसा खाना है जो नॉर्मली ऑयली है, स्पाइसी है, उस खाने को आपको कम खाना है। आपको नेचुरल फूडिंग के ऊपर कहीं ना कहीं कुछ ज़्यादा फोकस करना है। ऐसा खाना खाने खाइए जिससे कि आपका पेट कुछ साफ रहे। मिलेट्स लीजिए अपनी डाइट के अंदर, मक्का, बाजरा, रागी, ज्वार, सूजी, दलिया, चावल, इस तरह से मिलेट्स आप अपनी डाइट में इंक्लूड करिए। आप गेहूं के ऊपर या ऑयली फूड के ऊपर या ज़्यादा कुक्ड फूड के ऊपर रिलाय मत करिए, इससे आपकी स्किन अंदर से हील होती है। पर अगर ऊपर से आप इस्तेमाल करना चाहते हैं विटामिन ई, इन सब चीज़ों के बावजूद सब कुछ कर रहे हैं फिर भी रिजल्ट नहीं मिल रहे, तो समझिए विटामिन ई को इस्तेमाल करने के लिए आपको इसे ऑयल में ही मिक्स करना पड़ेगा। जब आप स्किन के ऊपर लगाना चाहेंगे ना तो आपको इसे ऑयल में ही मिक्स करना पड़ेगा। और ऑयल में मिक्स करने का सबसे अच्छा तरीका है गोले का तेल यानी कोकोनट ऑयल। आप एक कैप्सूल काटिए या दो कैप्सूल काटिए, जितने जितना आपको चेहरे पे लगाना है उसकी क्वांटिटी के हिसाब से कोकोनट ऑयल में उसे मिक्स करिए, गोले के तेल में मिक्स करिए, चेहरे के ऊपर लगाइए। ओवरनाइट यानी रात भर लगे रहने दीजिए और उसके बाद आप सुबह वॉश कर लीजिए। ये काम हफ्ते में ऑल्टरनेट डे या हफ्ते में कम से कम तीन बार करिए और कम से कम तीन महीने तक या नब्बे दिन तक रेगुलरली करिए, तो आपको बड़े अच्छे रिजल्ट्स मिलेंगे। अब ये स्ट्रेच मार्क्स पे लगा सकते हैं, जिन पेशेंट्स को एक्जिमा हो रहा है हल्का सा उसमें लगा सकते हैं, सोरियासिस तक में इस्तेमाल करने में बड़े अच्छे रिजल्ट्स मिले हैं पेशेंट्स को। एक्ने जिनको बार बार हो रहा है वहाँ पे आपको अलग से ड्रामा करने की ज़रूरत नहीं कि काटो और एक्ने के ऊपर लगा लो। जो आपका पूरा एरिया है जहाँ पे आपको स्किन अनहेल्दी महसूस हो रही है, ड्राई महसूस हो रही है, डिस्कलरेशन महसूस हो रहा है, पूरे उस एरिया पे अप्लाई करिए, रात भर लगे रहने दीजिए, सुबह वॉश कर लीजिए। अगर आप लगाने के संग में खाना भी चाहते हैं तो देखिए मैं बता चुका डेली की डोसेज है पंद्रह मिलीग्राम, एक कैप्सूल में है चार सौ मिलीग्राम। आइडियल डोसेज कम से कम हफ्ते में एक बार होनी चाहिए। बहुत सारे डॉक्टर्स ने अलग अलग वीडियोस में बोला है हफ्ते में तीन बार लीजिए, चार बार लीजिए, रोज़ लीजिए। अरे भैया मैथमेटिक्स भी तो समझो ना, फिफ्टीन मिलीग्राम है डेली की रिक्वायरमेंट, ज़्यादा से ज़्यादा बीस मिलीग्राम चाहिए, एक कैप्सूल के अंदर है चार सौ मिलीग्राम, तो अगर हफ्ते में एक बार भी ले रहे हैं तो बस मोर देन सफिशिएंट है, इससे ज़्यादा की ज़रूरत ही नहीं है। तो आप ऊपर से लगाने में इस्तेमाल करें, हफ्ते में तीन बार मैक्सिमम यानी ऑल्टरनेट डेली लीजिए और हफ्ते में एक बार खा लीजिए, मोर देन सफिशिएंट है। स्किन पे जो स्किन की हेल्थ है वो इससे मेंटेन हो जाएगी, लेकिन हाँ जो आपकी डाइट है बहुत ज़रूरी है, हाइड्रेशन बड़ा ज़रूरी है। भाई पानी भी तो पीना पड़ेगा ना, तो पानी पीने का तरीका क्या है वही मैं आपको वीडियो में बता चुका हूँ, लिंक आपका जो आई बटन पे है देख सकते हैं। पानी पीजिए, अलग अलग तरह से पानी पीजिए, आपकी स्किन पे बड़ा अच्छा ग्लो आएगा। अब बात कर लेते हैं बालों के लिए। देखिए हेयर के लिए भी विटामिन ई बहुत ज़रूरी है। क्यों? क्योंकि ये हमारे जो केराटिन है ना और केराटिन लाइक प्रोटीन्स हैं, ये उसके संग में बड़ा अच्छे से बाइंड करता है और उस प्रोटीन के एब्जॉर्प्शन में हेयर के लिए और स्कैल्प पे एब्जॉर्प्शन में बड़ा अच्छा रोल प्ले करता है। इसी वजह से हेयर ग्रोथ अच्छी हो जाती है।
तो देखिए, जिन लोगों के बाल ज़्यादा टूट रहे हैं, बालों की लेंथ नहीं बढ़ रही, बालों की लेंथ बड़ी कम है, बालों की शाइन खत्म हो गई है, बाल टूटने लग गए हैं, बाल ज़्यादा दो मुँहे हो जा रहे हैं, बालों के अंदर अगर जूम करके देखेंगे तो पता चलेगा कि जो क्रैक्स हैं बालों में पड़ जा रहे हैं, ब्रिटलनेस बहुत आ रही है, प्रॉपरली कट नहीं पा रहे और साथ में भयंकर हेयर फॉल हो रहा है, पूरे मुट्ठी मरमर के टूट रहे हैं, तो कहीं ना कहीं विटामिन ई आपको ज़रूर इस्तेमाल करना चाहिए। अब चाहे वो मेल्स हों चाहे वो फीमेल्स हों, अगर नेचुरल हेयर फॉलिंग हो रही है, समय के हिसाब से जल्दी हेयर फॉल हो रहा है और ज़्यादा हेयर फॉल हो रहा है, तो ऐसे में विटामिन ई लेना बहुत ज़रूरी है। कैसे इस्तेमाल करें ध्यान से समझिए। इस्तेमाल करने का तरीका सिंपल है। आप विटामिन ई के कैप्सूल को कैस्टर ऑयल, कोकोनट ऑयल यानी गोले का तेल और कैस्टर ऑयल दोनों के संग में मिलाइए, यानी तीन ऑयल का कॉम्बिनेशन हो गया, और आप इसको स्कैल्प में अच्छे से मसाज करिए। बॉयज़ जो हैं या जो मेल्स हैं वो कम से कम हफ्ते में तीन बार इसे यूज़ करें, ऑल्टरनेट डे, और उसके बाद रात भर लगे रहने दें, सुबह वॉश कर लें। फीमेल्स कम से कम हफ्ते में दो बार इस्तेमाल करें, रात भर लगे रहने दें और सुबह इसे वॉश कर लें। लेकिन अगर आपको फिर भी संग में खाना भी है तो डोसेज वही है, हफ्ते में सिर्फ एक कैप्सूल मोर देन सफिशिएंट है, इससे ज़्यादा की आपको रिक्वायरमेंट नहीं है। डाइट का ध्यान रखिए, आप अपने पानी का ध्यान रखिए। अब हेयर फॉल स्पेशली जो हो जाता है लोगों में, उनमें प्रोटीन्स की बहुत रिक्वायरमेंट है, तो कृपया रिक्वेस्ट है आप अपने बॉडी वेट के हिसाब से 0.8 ग्राम ऑफ प्रोटीन से मल्टीप्लाई करिए बॉडी वेट को, और लगभग कहीं ना कहीं 40 ग्राम के आसपास कम से कम प्रोटीन कंज्यूम करने की कोशिश करिए। आपकी हेयर ग्रोथ विटामिन ई को लेने से बड़ी अच्छी तरह से इंप्रूव हो जाएगी। अब बात कर लेते हैं देखिए साइड इफेक्ट की, बहुत ज़रूरी है। बहुत सारे लोग वीडियोस में क्योंकि पेशेंट्स को गलत जानकारी देते हैं तो कहीं ना कहीं लोग गलत तरह से इसे इस्तेमाल कर लेते हैं, इसलिए इसके साइड इफेक्ट्स भी होते हैं। अगर एक साल तक आप लगातार विटामिन ई कहीं ना कहीं अलग-अलग तरह से यूज़ कर रहे हैं और आपकी बॉडी में जो विटामिन ई है 1000 मिलीग्राम से ज़्यादा चला जाता है, तो चक्कर आ सकते हैं, पेट खराब हो सकता है, उबकाई उल्टी आ सकती है, थकान ज़्यादा महसूस हो सकती है, अजीब सी बेल्चिंग यानी डकारें आपको महसूस हो सकती है और हर समय पड़े रहने का भी मन कर सकता है। ये ज़्यादा क्वांटिटी में Evion 400 लेने से आपको साइड इफेक्ट हो सकते हैं, इसलिए खाने से ज़्यादा ऊपर लगाने पे फोकस करें तो ज़्यादा बेटर आपको रिजल्ट्स मिलेंगे। I hope कि मैंने इस वीडियो में ना straight forward to the point बातें करी हैं अबाउट विटामिन ई। अगर आपको बातें समझ में आई हैं, आप मेरी बातों से संतुष्ट हैं और आपको लगता है कि मुझे विटामिन ई लेने से इस तरह से डॉक्टर चक्षु ने जो तरीका बताया है उससे रिजल्ट्स मिलेंगे और मिल रहे हैं, तो कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइए। फिर भी कोई सवाल आपका रह गया हो ज़रूर लिखिए कमेंट सेक्शन के अंदर, मैं कोशिश करूंगा आपको जवाब दे पाऊँ। इस वीडियो में सिर्फ इतना ही। रिक्वेस्ट है, आगे भी वीडियोस चाहिए तो सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। मेरी तरफ से नमस्कार, थैंक यू.